नमस्ते जी, मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। 888, 8 अगस्त 2024, शनि का साल है, शनि का महीना है और शनि वाला ही दिन है। शानदार इवेंट होने वाला है। इसमें आप अपने जीवन को ड्रास्टिक चेंज ला सकते हैं, शानदार चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हैं, अपने आध्यात्मिक शक्ति को ऊपर उठा सकते हैं। ये जितना आम लोगों के लिए शानदार है ये इवेंट, उतना ही उससे कहीं ज़्यादा बोलूँ मैं तो हम हीलर्स के लिए है। तो इस वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा होने वाला है, क्योंकि मैं बहुत अच्छे से इसमें समझाने वाला हूँ, रिचुअल्स भी बताऊँगा, पूरी पूरी इसका साइंटिफिक तरीके से इसे समझाऊंगा भी, इसकी कथा भी बताऊंगा, इस पर क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं वो भी समझाऊंगा। तो समझते हैं क्या है ये 888, क्या है, क्या होने वाला है इस 888 portal, Leo portal, lion portal, बहुत नामों से पुकारेंगे हम इसे। 9 साल में एक बार ये आता है, 2015 में आया था और फिर आएगा 2033 में। 2024 8 अगस्त लियो portal है। इस समय आप शानदार चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगी में उन सारी चीज़ों को पा सकते हैं जिन्हें आप गोल के रूप में लॉन्ग टर्म पे या शॉर्ट टर्म पे बनाना चाहते हैं। अगर न्यूमरोलॉजी में आए तो 8 नंबर को अगर थोड़ा पलट दें तो ये इन्फिनिटी का साइन है, मतलब कि इन्फिनाइट पावर। न्यूमरोलॉजी में 8 नंबर बहुत शक्तिशाली होता है, स्पेशली कर्मों के फल को देने को लेकर। ज्योतिष शास्त्र में अगर आते हैं तो 8 नंबर होता है शनिदेव का, और ये तो साल ही शनिदेव का है, सैटर्न का। 2024 अगर आप काउंट करते हैं तो 8 होता है, 8वां महीना अगस्त और 8वां तारीख सबसे पावरफुल दिन है जो 9 साल में आएगा 8 नंबर वालों के लिए, स्पेशली 8 नंबर वालों के लिए। हम सब 8 नंबर की इस पावर को ले सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि वो आ रहा है गुरुवार को। गुरुवार वैसे भी अपने आप में बेहद शक्तिशाली दिन है। खुद मैं Dhairyawan गुरुवार को ही हीलिंग शुरू करता हूँ। अगर कोई भी मुझे अपनी हीलिंग कराना चाहता है तो मैं गुरुवार से ही उनकी हीलिंग शुरू करता हूँ। और जो लोग मेरे स्टूडेंट हैं, हज़ारों लोगों ने आज तक मुझसे रेकी, लामा फेरा, न्यूमरोलॉजी, बहुत सारी विधाओं को सीखा है और वो जानते हैं कि मैं गुरुवार को ही शक्तिपात करता हूँ। हफ्ते में एक दिन गुरुवार को ही शक्तिपात करता हूँ। तो आप समझ सकते हैं कि गुरुवार हम जैसे हीलर्स के लिए कितना शक्तिशाली दिन होता है, कितना मानने लायक दिन होता है, कितना मानने वाला दिन होता है। हम उस दिन व्रत करते हैं, उपवास करते हैं, चीज़ों को, ज्ञान को ग्रहण करने के लिए। बृहस्पतिवार को जुपिटर को हम नॉलेज विजडम का दिन मानते हैं। तो स्पेशली हीलर्स के लिए तो ये भगवान का आशीर्वाद है ये दिन। तो आप बहुत भाग्यशाली हैं कि 8 अगस्त से पहले आपको ये वीडियो देखने को मिल गया है और आप इसका पूरा फ़ायदा उठा पाएंगे। लेकिन अगर जो लोग चूक गए हैं उनके लिए भी एक बहुत सुंदर रास्ता है, जिसके बारे में वीडियो के आखिरी में मैं बताऊंगा कि कैसे अगर 8 को चूक गए तो क्या कर सकते हैं। सबसे पहले एस्ट्रोलॉजी में आ जाते हैं, ज्योतिष शास्त्र में आ जाते हैं। शानदार कॉस्मिक इवेंट्स होने वाले हैं 8 अगस्त को। हम जानते हैं सीरियस स्टार को। सीरियस स्टार सन के अलाइनमेंट में आने वाले हैं और फिर 70 दिनों के लिए वो गायब भी हो जाने वाले हैं। तो ये जो अलाइनमेंट का टाइम होगा ये अपने आप में एक कॉस्मिक इवेंट है। दूसरा कॉस्मिक इवेंट भी है, लियो, जोडियक साइन लियो और सन दोनों 15 डिग्री के अलाइनमेंट में आने वाले हैं। सोचिए सीरियस स्टार और लियो सन के साथ किस तरह से अलाइनमेंट क्रिएट कर रहे हैं। सूर्य नंबर 1, एक नंबर का जो ग्रह है, ये अपने आप में ही हर शक्ति को प्रदान करने वाला है। तो एक जोडियक साइन और एक स्टार दोनों ही इसको अलाइन कर रहे हैं। ये कॉस्मिक इवेंट अपने आप में ही अतुलनीय है, ये हमेशा नहीं होता। साथ ही ओरियन बेल्ट भी सन के अलाइनमेंट में आ रहा है और साथ में अर्थ, हमारी खुद की पृथ्वी भी सन के अलाइनमेंट में। मतलब कि ये चार इवेंट एक साथ एक समय पे होने वाले हैं इस साल के 8 अगस्त में। ये अपने आप में एक ऐसा कॉस्मिक इवेंट है, शायद ही कभी हो, बहुत सालों में, सैकड़ों सालों में एक बार होने वाला इवेंट है। जब भी ये चारों इवेंट्स एक साथ होते हैं तो माना जाता है कि हेवन गेट ओपन हो गया, स्वर्ग का द्वार खुल गया। तो उस समय किसी भी इंसान के लिए अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को ऊपर उठाने का बहुत शानदार समय होता है। इस पर एक कहानी है, मैं सुनाऊंगा। वीडियो लंबी होने वाली है तो आराम से बैठ जाइए, है ना, क्योंकि बहुत डिटेल है इस चीज़ पर। तो कहानी कुछ ऐसी है, महाभारत युद्ध खत्म होने के बाद पांडव अपने स्वर्ग की यात्रा में निकल पड़ते हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि युधिष्ठिर सबसे आगे चल रहे होते हैं और उनके साथ एक स्वान होता है, डॉग होता है, कुत्ता होता है। अब मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि ये जो सीरियस स्टार होता है इसका शेप भी डॉग जैसा ही होता है, इसलिए इसे डॉग स्टार भी कहा जाता है। तो युधिष्ठिर के साथ एक स्वान चल रहे होते हैं और उनके, उनका पूरा परिवार, द्रौपदी और उनके पांच चारों भाई चल रहे होते हैं। और स्वर्ग की यात्रा में बढ़ते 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 सबके जीवन में अपना अपना कुछ अभिमान होता है। किसी किसी चीज़ का उनको घमंड होता है, किसी को बल का, किसी को सौंदर्य का, किसी को अपने शौर्य का, किसी को अपने पराक्रम का। तो इस तरह से उनका पतन होने लगता है। वो स्वर्ग पहुंचने से पहले ही वैनिश हो जाते हैं, वो उनका पतन हो जाता है।
आगे बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं और स्वर्ग के द्वार तक, स्वर्ग के गेट तक युधिष्ठिर और उनका स्वान, मतलब कि वो डॉग पहुंचता है और वहाँ उनका स्वागत करते हैं स्वर्ग के राजा देवता इंद्र। और वो बोलते हैं कि युधिष्ठिर, आपका स्वागत है, आप स्वर्ग तक पहुंच गए, लेकिन आप इस स्वान को अंदर लेकर नहीं जा सकते क्योंकि ये एक पशु है, इसको हम अलाउ नहीं करेंगे। तब युधिष्ठिर सोचते हैं कि पूरी यात्रा में ये मेरा साथी रहा है, मेरे साथ चला है, और अब जब मुझे इसका पूरा प्रतिफल मिलने वाला है, इसका पूरा रिजल्ट मिलने वाला है, तो क्या मैं इसे छोड़ दूं? मैं नहीं छोड़ूंगा। तो वो हाथ जोड़कर देवता इंद्र से बोलते हैं कि प्रभु जी, मैं स्वर्ग के अंदर नहीं जाऊंगा, मुझे मेरा ये दोस्त ज़्यादा प्यारा है। बस इतना सुनना था कि भगवान इंद्र मुस्कुराते हैं और युधिष्ठिर से कहते हैं कि यही तो तुम्हारी परीक्षा थी। एक लंबी यात्रा तो कोई भी कर लेता है, लेकिन जब मोह लालच सामने आता है तब आप कैसा रिएक्ट करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। जब रिजल्ट मिलने वाला है तब आप कैसा रिएक्ट करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। और इस तरह से उनके लिए स्वर्ग का द्वार खुलता है और तब हमें पता चलता है कि वो जो स्वान है वो है धर्म, धर्मा। यानी कि युधिष्ठिर ने अंत तक अपने धर्म को नहीं छोड़ा और इसलिए उन्हें स्वर्ग के अंदर प्रवेश प्राप्त हुआ। और सिरस स्टार को हम डॉग स्टार ही कहते हैं, यानी कि हम उस दिन अपने धर्म में बने रहें, अपनी स्पिरिचुअलिटी में बने रहें, अपने आध्यात्म में, अपने योग साधना में, अपने अच्छे कर्मों में बने रहें, तो हमारे लिए स्वर्ग का द्वार खुलेगा। ये ज्योतिष शास्त्र में इस इवेंट को इस तरह से हम समझते हैं। इस बेहतरीन इवेंट में आप क्या-क्या मैनिफेस्ट कर सकते हैं। देखिए, मेरी सलाह है कि अपने लॉन्ग टर्म गोल्स को बनाइएगा, लॉन्ग टर्म manifestation के लिए तैयारियां कीजिएगा। पांच तरह के रिचुअल्स मैं आज आपको बताऊंगा जो आप इस इवेंट में करेंगे। तो रिचुअल नंबर वन समझ लीजिए, बहुत आसान है ये, बाकी चीज़ें और मुश्किल होगी तो ये मुझे सबसे आसान लगा था क्योंकि ये मैं खुद करने वाला हूँ। एक येलो कलर का पेपर लेंगे, पीले रंग का पेपर, और लाल कलर का स्केच पेन ले लेंगे या मार्कर पेन ले लेंगे। और मार्कर पेन से हम बनाएंगे सबसे पहले इन्फिनिटी। इन्फिनिटी से मतलब अगर आर्ट को ही बनाना है हमें उल्टा, तो इन्फिनिटी का सिंबल बनाएंगे। फिर लिखेंगे अपने लॉन्ग टर्म गोल को उसमें, जो कि लंबे समय के लिए होना है, अपने सक्सेस के लिए, अपने बिजनेस के लिए, अपने जॉब के लिए, या कोई कंपटीशन एग्ज़ाम पूरा करना चाहते हैं, किसी रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं, कोई बॉडी बनाना चाहते हैं, कोई रूप रंग अपना या अपने आप को कैसे कोई ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं, मोटे हैं तो स्लिम या एकदम पतले हैं तो अपने आप को फिट करना चाहते हैं, ऐसा कोई लॉन्ग टर्म गोल, एक लंबे समय में जो चीज़ें धीरे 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 करके बहुत अच्छे से आराम से जो हल्के आंच में सीखने वाला जो गोल है वो पूरा करना चाहते हैं, वैसा कुछ लिखें।
अफर्मेशन के फॉर्म में कि मेरा ये चीज़ हो चुका है, प्रेजेंट टेंस में, प्रेजेंट परफेक्ट में कि हो गया है, हो गया है वाले लाइन में लिखेंगे कि मैंने इस बिज़नेस को खड़ा किया और ये बिज़नेस पूरी तरह से सक्सेस हो गया और इसका मंथली टर्नओवर या ईयरली टर्नओवर इतना हो गया है, या मैं इस तरह मेरे बाल ऐसे खूबसूरत हो गए हैं, मेरा रूप रंग ऐसा खूबसूरत हो गया है, मेरी बॉडी शेप ऐसी हो चुकी है, मेरा वेट इतना है, मेरा रंग ऐसा है, ठीक है, या मैं इस ऐसी इस तरह के पार्टनर के साथ मेरी शादी हो गई है और मैं इसके साथ बहुत खुशी से जीवन बिता रही हूँ या बिता रहा हूँ। देन नीचे 888 बनाएंगे, 3 बार 8 लिखेंगे, 888, ऊपर इन्फिनिटी हो गया, नीचे 888 हो गया, और उसके बगल में आप बनाएंगे लियो का सिंबल। कैसे बनाते हैं? गूगल में पड़ा हुआ है, लियो का सिंबल निकालेंगे और हाथ से बना लेंगे, शेर जैसा सिंबल बनता है, सिग्नेचर बोलते हैं, ज़ोडिएक सिग्नेचर बोलते हैं, आप वो बना देंगे। और उसके बाद उसको अपने हाथों में रख करके 8 मिनट के लिए मेडिटेट करेंगे। पूरा ध्यान इस पे लगाएंगे, सारी ऊर्जा, अपनी सारी कॉस्मिक एनर्जी को इसमें रखेंगे। पीले रंग में ना ऊर्जा बहुत जल्दी आती है, हम्म? और रेड और येलो अपने आप में ही abundance का कलर है, तो उसको बना करके हम इस तरह से ध्यान करेंगे 8 मिनट के लिए। और 8 मिनट तक उस अफर्मेशन पर ध्यान लगा करके उसको फोल्ड करके एक डब्बे में डाल करके अपने सबसे सुरक्षित जगह पे, जहाँ जहाँ हम पूजा कक्ष, कक्ष रखते हैं या स्पिरिचुअल प्लेसेस हो, जैसे कि ये मेरा जगह है जहाँ मैं सुरक्षित अपने सारे स्पिरिचुअल चीज़ों को रखता हूँ, हम्म, वैसे रख सकते हैं। और बस अपनी कोई भी क्रिस्टल, कोई भी क्रिस्टल, कोई भी एंजल क्रिस्टल को उसके साथ रख छोड़िए। ये है पहला रिचुअल। अब दूसरा रिचुअल समझते हैं। दूसरा रिचुअल ये थोड़ा सा लेंदी है, थोड़ा सा कठिन है, लेकिन ये भी किसी किसी के लिए बहुत इफेक्टिव होता है, किसी को यही करना पसंद आता है। कोई भी एक शानदार गोल उठाइए जो लॉन्ग टर्म है आपका, जो पूरी ज़िंदगी के लिए ज़बरदस्त गोल बनता है, और उसको प्रेजेंट परफेक्ट फॉर्म में लिखिए कि ये हो चुका है। 88 बार, 88 बार, 88 टाइम्स, वही पीले रंग का पेपर, वही लाल रंग का इंक, 88 बार लिखेंगे अगले 8 दिनों के लिए। 88 इंटू 8, 88 बार लिखेंगे 8 दिनों के लिए अपने उसी गोल को पूरे मन में दोहराते हुए, उसको महसूस करते हुए, उसको मतलब कि वो चीज़ हो गई है ऐसा महसूस करते हुए। अगर आप बोल रहे हैं कि मैं शिमला में हूँ, मैं कश्मीर में हूँ, तो ठंडक को अपने शरीर में, अपने मन में महसूस करेंगे। अगर आप आ, ये महसूस करते हैं कि ठंड के मौसम में आप किसी अलाव में बैठ कर के हाथ सेक रहे हैं, तो अपने हाथों में गर्माहट को महसूस करेंगे। ये होता है महसूस करना, हाँ, कि आप हाथों में नींबू निचोड़ करके ज़ुबान से चाटते हैं तो वो जो खट्टापन को, जो उसके स्वाद को महसूस करते हैं, इसे कहते हैं महसूस करना। तो उस तरह से महसूस करते हुए उसको लिखें, 88 बार 8 दिनों के लिए लिखें, और जब 8 दिनों में ये पूरा हो जाए, इन सारे पेपर्स को किसी सही जगह पे, किसी बर्तन पे, किसी सही चीज़ पर डाल करके उसको फायर से बर्न कर लें, आग लगा दें। हाँ, इस तरह का जो मेडिटेशन बॉल होता है ये बहुत अच्छा होता है, जो भी घर में बर्तन उसमें कर लें और उसके बाद उसको पानी डाल करके पौधे के जड़ों में डाल दें या नदी में बहा दें या उसके राख को बहती हुई हवा में छत में खड़े होकर के यूनिवर्स के हवाले कर दें। तो ये दूसरा तरीका है, थोड़ा लेंदी है लेकिन कुछ लोगों को ये बहुत अच्छा लगता है। तीसरा है, बहुत छोटा है लेकिन बहुत लोगों को ये चीज़ समझ में नहीं आती है, तो आप देख लीजिए, 888 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी में बैठ कर के ध्यान लगाएं। हाँ, यूट्यूब में बहुत है इस फ्रीक्वेंसी का मेडिटेशन आपको मिलता है। अगर नहीं, अगर अपने हाथ से निकालना चाहते हैं तो ये जो सिंगिंग बाउल होता है, इसमें जो बड़े वाले होते हैं, बड़े, अ, बड़े वाले खांचे जो होते हैं, उसमें ये 888 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी निकालता है। ये 888 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी निकालता है। तो इसमें बैठकर ध्यान लगाएँ और क्या चाहते हैं जीवन में उस चीज़ के बारे में विचार करें, उस चीज़ को मैनिफेस्ट करें अपने ब्रेन में। वैसे ये जो तीसरा नंबर का है, ये सांसारिक लोगों को उतना समझ में नहीं आता है। ये आध्यात्मिक ऊर्जा को जो उठाना चाहते हैं, स्पिरिचुअल एनर्जी को जो ऊपर उठाना चाहते हैं, अपने सेवन चक्रास पे काम कर रहे हैं, जो जिनके लिए जो ये सब चीज़ों, सांसारिक चीज़ों को पहले ही अचीव कर चुके हैं, भोग चुके हैं, ला चुके हैं, उनके लिए या तो उनके लिए लाना आसान है, वो जानते हैं कैसे लाना है। अब वो आगे की यात्रा करना चाहते हैं तो उनको ये चीज़ ज़्यादा समझ में आएगी। रिचुअल नंबर 4, ये बहुत अच्छा लगेगा आपको। 8 तारीख को सुबह 8 बजे या रात के 8 बजे एक बीज मंत्र, जो भी आप बीज मंत्र जानते हैं, लम यम वम दम ह्रीम श्रीम क्लीम, क्योंकि ज़्यादातर लोग, आ, बीज मंत्र का प्रयोग करते हैं। जो लोग बीज मंत्र नहीं करते या नहीं करना चाहते या बीज मंत्र उनमें समझ में नहीं आता, तो उनके लिए एक एंजल स्विच वर्ड है, उसे रख लीजिए। सुबह इसका इंचेंटमेंट करेंगे या शाम को 8 बजे इंचेंटमेंट करेंगे। सबसे पहले आप इस एंजल वर्ड को जान लीजिए, स्विच वर्ड को जान लीजिए। Divine magic begins now, divine magic begins now.
ये कैसे करेंगे? आठ मिनट के लिए करना है इससे। सिर्फ यही नहीं करना है, जो आपका अफर्मेशन है, जो आपका गोल है कि मैं ये बन रहा हूँ या ये मैं बन चुका हूँ या मैंने ये चीज़ अचीव कर लिया है, उस अफर्मेशन को आप बोलेंगे और उसके तुरंत बाद बोलेंगे डिवाइन मैजिक बिगिंस नाउ। फिर आप अफर्मेशन बोलेंगे, फिर बोलेंगे डिवाइन मैजिक बिगिंस नाउ, फिर आप अपना अफर्मेशन बोलेंगे, फिर आप बोलेंगे divine magic begins now. Timer लगा लीजिए, आठ मिनट के लिए बोलना है। आठ मिनट इस चीज़ को दोहराते जाइए, दोहराते जाइए और ये पूरा रिचुअल अगले आठ दिनों के लिए होगा। सुबह आठ बजे कर रहे हैं तो आठ बजे करेंगे, शाम को आठ बजे कर रहे हैं तो शाम को आठ बजे करेंगे, टाइम नहीं बदलेंगे। ये डिसिप्लिन वाला मामला है, करना पड़ेगा। लेकिन पांचवा रिचुअल है, ये हीलर्स के लिए है। बेसिकली ये एंजल हीलर्स जो होते हैं, रेकी हीलर, एंजल हीलर होते हैं, उनके लिए है। क्लियर क्वार्ट्ज, एमेथिस्ट, ये दोनों क्रिस्टल का उपयोग आप अपने हाथों में रख करके, अपने मुद्रा में रख करके, या आपके पास ब्रेसलेट है, ब्रेसलेट को पहन करके वही आठ बजे सुबह या रात को मैंने मेडिटेशन करें, अपने हायर सेल्फ से जुड़ने की कोशिश करें, क्योंकि हीलर्स को अपने आम ज़िंदगी में तो बहुत कुछ चाहिए, लेकिन एज अ हीलर उसको सिर्फ ऊर्जा चाहिए, शक्ति चाहिए, सामर्थ्य चाहिए, पावर चाहिए, एबिलिटी चाहिए, ज्ञान चाहिए, विजडम चाहिए। तो अपने हायर सेल्फ से जुड़ने के लिए ये जो दो क्रिस्टल मैंने बताया, एमेथिस्ट और क्लियर क्वार्ट्ज, ये आज्ञा चक्र और सहस्त्रार चक्र यानी कि थर्ड आई चक्र और क्राउन चक्र के लिए है। तो इस चक्र को हम एक्टिवेट करने के लिए इस टाइम पे, इस जो इवेंट हो रहा है इस टाइम पे हम बहुत अच्छी कोशिश कर सकते हैं। अगले आठ दिनों के लिए हम इसे अप्लाई करेंगे, अगले वही आठ आठ मिनट के लिए सुबह या शाम को। इसके साथ एक लामिनार क्रिस्टल और होता है, लामिनार वो मेरे पास अभी उपलब्ध नहीं है यहाँ पर, क्योंकि सब लेके जा चुके हैं यहाँ से। तो लैमिनार क्रिस्टल जो होता है, नीचे ऊपर के जो हमारे चार चक्रा होते हैं, heart chakra, throat chakra, third eye chakra, crown chakra, उसके साथ अलाइन होता है। तो अगर लैमिनार क्रिस्टल आपके पास है तो उसे इस तरह से हाथ में रख करके मेडिटेट करें, ताकि आपके ऊपर के जो चार चक्र हैं स्टिमुलेट हों। और लैमिनार जो क्रिस्टल होता है वो बेसिकली हमारे ऊपर के चक्रों को ही सपोर्ट करता है, नीचे के चक्रों को ऐसा नहीं है कि नीचे के चक्रों की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आज के दिन पे ये इस जो इन्फिनिटी जो हमारा तैयार हो रहा है आठ अगस्त को, ऊपर के चक्रों पे हम काम करते हैं। तो लैमिनार क्रिस्टल अगर आपके पास हो तो उस पर काम ज़रूर कीजिएगा। और जो हमारा एमेथिस्ट होता है, कि जैसे कि मैंने क्लियर क्वार्ट्ज और एमेथिस्ट बताया, तो एमेथिस्ट हम शनि के लिए, सैटर्न के लिए भी देते हैं। सब स्टोन है, नीलम जो जेम स्टोन लोग पहनते हैं, पहनाते हैं शनि के लिए, अगर वो है तो, तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो एमेथिस्ट हमारे शनि को, सैटर्न को स्टिमुलेट करता है, अच्छा करता है, शक्ति बल प्रदान करता है।
तो इस तरह से ये पाँच रिचुअल्स थे जो इस दिन पे आप कर सकते हैं। रिचुअल्स तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन ये सबसे ये सबसे चुने हुए मेरे, जो मुझे समझ में आता है कि सबसे शक्तिशाली है, इसे किया जा सकता है, प्रैक्टिकली ये पॉसिबल है करने के लिए और आसानी से आप कर सकते हैं। और बीइंग अ हीलर, मैं अपने हीलर साथियों को ऐसे उपाय बताना चाहता हूँ जो उनके काम है। आम लोगों के काम तो ये आएगा ही, लेकिन हीलर्स के काम आए तब वो उपाय काम का है। वैसे एक बात आपसे और कह दूँ कि अगर किसी रीज़न से भी आप 8 अगस्त को चूक गए तो 17 अगस्त को और 26 अगस्त को भी ये रिचुअल कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा होता है कई बार कि हमें सूचना ही ना मिली हो। ये भी हो सकता है कि ये वीडियो आप 8 अगस्त के बाद देखें, तो 17 और 26 को भी कर सकते हैं। हाँ, उसका, उसकी शक्ति 8 अगस्त जितनी नहीं होगी, थोड़ी कम होगी, लेकिन अगर कैलकुलेशन में बैठें तो 17 को भी 8 है, 26 को भी 8 है, तो ट्रिपल एट का आपको जो पावर है वो मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन अगर 8 को कर पाए तब तो फिर मज़ा ही आ जाएगा। अगले 9 सालों के लिए आपने अपने लिए जो अपने जीवन को आप चाहते हैं, अगले 9 साल में आप अपने आप को कहाँ दिखना चाहते हैं, वो आज आप कर सकते हैं, है ना जी। तो आशा करता हूँ ये अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। जो लोग इस वीडियो में अभी तक बने हुए हैं, मैं मानता हूँ कि उनके जीवन में ये ट्रिपल एट बहुत शानदार प्रभाव लेकर आ रहा है। चलिए जी, मिलते हैं आने वाले अध्यायों में। तब तक के लिए नमस्ते जी।